हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा बांटों और मापों से संबंधित अपराधों के विषय में। भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ चौंसठ, दो सौ पैंसठ, दो सौ छियासठ और दो सौ सड़सठ के बारे में। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा दो सौ चौंसठ में तौलने के लिए खोट उपकरणों का कपटपूर्वक उपयोग इसमें दिया गया है। जो कोई तौलने के लिए ऐसे किसी उपकरण का जिसका खोटा होना वह जानता है कपटपूर्वक उपयोग करेगा, वह वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ पैंसठ में खोटे बांट या माप का कपटपूर्वक उपयोग। जब कोई किसी खोटे बांट या लंबाई या धारिता के किसी खोटे माप का कपटपूर्वक उपयोग करेगा या किसी बांट या लंबाई या धारिता के किसी माप का या उससे भिन्न बांट या माप के रूप में कपटपूर्वक उपयोग करेगा, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। उसके बाद है भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ छियासठ में खोटे बांट या माप को कब्जे में रखना। जो कोई तौलने के लिए किसी ऐसे उपकरण या बांट को या लंबाई या धारिता के किसी माप को जिसका खोटा होना वह जानता है, इस आशय से कब्जे में रखेगा कि उसे कपट पूर्वक उपयोग में लाया जाए, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। उसके बाद है भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ सड़सठ, खोटे बांट या माप का बनाना या बेचना। जो कोई तौलने के लिए किसी ऐसे उपकरण या बांट को या लंबाई या धारिता के ऐसे किसी माप को जिसका खोटा होना वह जानता है, इसलिए कि वो उसका खरे की तरह उपयोग किया जाए या संभव जानते हुए कि उसका खरे की तरह उपयोग किया जाए, बनाएगा, बेचेगा या व्ययनित करेगा, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। दोस्तों ये बांटों और मापों से संबंधित अपराध के विषय में है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।